हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में देखेंगे MTF यानी कि Margin trading facilities क्या होता है और इसमें कितना टैक्स और Brokerage लगता है, ये सब देखेंगे। सोचो आपके पास पच्चीस हज़ार है और आपको आपके ब्रोकर थ्री एक्स या फोर एक्स का लेवरेज आपको देंगे। सो, अगर आपको फोर एक्स का लेवरेज मिल रहा है तो आप पच्चीस हज़ार से एक लाख का शेयर खरीद सकते हो, लेकिन इसके बदले आपको डेली इंटरेस्ट देना पड़ेगा। अब हम देखेंगे इसमें आप शेयर्स कैसे बाई कर सकते हो और आपको कितना चार्जेस लगेंगे। हम यहीं पे एक स्टॉक सर्च करते हैं, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का करते हैं। बाई करने के लिए आप बाई पे क्लिक कर सकते हो। मैं डेस्कटॉप में देख रहा हूँ, ये मोबाइल एप्लीकेशन में भी सेम ही होगा। बाई पे क्लिक करने के बाद आपको एक ये स्क्रीन दिखेगा, आप इसमें MTF पे क्लिक कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो अभी एसबीआई का एक शेयर, शेयर का प्राइस फाइव सेवेंटी थ्री रुपीज़ है, लेकिन नीचे आप देख सकते हो आपको एक शेयर अराउंड वन फोर्टी थ्री रुपीज़ में मिल रहा है, क्योंकि आपके पास फोर एक्स का लेवरेज है। सो अब क्वांटिटी में हम 175 ऐड करेंगे, आप देख सकते हो तो अराउंड ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का लगेगा। अब हम जाएंगे फंडिंग एस्टिमेटर पे। ये फंडिंग एस्टिमेटर का स्क्रीन है, इसमें आप पूरा मार्जिन, टैक्स, इंटरेस्ट सब देख सकते हो। इसमें आप पहले देख सकते हो आप क्वांटिटी खरीदा है 175, ये बाई प्राइस देख सकते हो। ट्रेड वैल्यू टोटल 1 लाख का होगा, 25,000 आपका और 75,000 फंडेड होगा। ऑर्डर टाइप देख सकते हो और MTF funding overview, overview में आप देख सकते हो माई फंड्स, ये आपका फंड है, आपका फंड परसेंटेज 25 का होगा। ये मार्जिन टू बी फंडेड, ये ब्रोकर आपको 75,000 रुपीज़ देगा। ये मार्जिन टू बी फंडेड का परसेंटेज 75 होगा। इन और यहाँ पर आप देख सकते हो interest rate per day, interest rate per day है zero point zero four three eight percent का। ये परसेंटेज आपको 75,200 के ऊपर लगेगा, ये 25,000 पे नहीं लगेगा। जो फंडिंग ब्रोकर ने दिया है उस पर आपका इंटरेस्ट लगेगा। अब हम कैलकुलेट करते हैं आपको डेली, आ, इस ट्रेड पे कितना, आ, इंटरेस्ट देना पड़ेगा। ओपन करेंगे कैलकुलेटर। सो 75,000 का फंडेड अमाउंट है और इसमें इंटू करेंगे zero point zero four three eight percentage rate divide by hundred और आपका डेली का इंटरेस्ट होगा अराउंड थर्टी थ्री रुपीज़ का इंटरेस्ट होगा। आप ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ डाले हो, सेवेंटी फाइव थाउजेंड का मार्जिन मिला है। सो एक लाख ट्रेड के लिए आपको daily thirty three thousand, thirty three rupees का Brokerage देना पड़ेगा।
अब हम वापस आते हैं धन पे और इसमें आप होल्ड फॉर आप इस ट्रेड को लाइक लाइफ लॉन्ग होल्ड कर सकते हो। लाइक जब तक आपके पास देने के लिए मार्जिन है तब तक आप ये ट्रेड को होल्ड कर सकते हो। और ट्रांजैक्शन एस्टिमेट्स इसमें आ, सारे Taxes का details है। Brokerage है ट्वेंटी परसेंट ये तो फ्लैट होगा। और exchange charges S T T G S T ये सब Taxes मिला के आपको बाई पे one forty two point nine seven tax लगेगा और जब सेल करोगे तब one twenty two point six eight का टैक्स लगेगा। और इसके अलावा आपको डीपी चार्जेस लगेगा जो जब MTF को प्लेज करेंगे उस टाइम लगेगा और सेल करने पे लगेगा। ये तो twelve point five zero rupees को होगा। सो, आपको पूरा मिला के यहाँ पर अराउंड थ्री हंड्रेड रुपीज़ का टैक्स लगता है। सो, अराउंड हमारा ट्रेड वैल्यू है एक लाख का एक लाख पे लाइक थ्री हंड्रेड रुपीज़ का टैक्स लगेगा। और अब हम देखेंगे हमें इस ट्रेड पे अगर प्रॉफिट हुआ तो कितना मिलेगा और लॉस हुआ तो कितना जाएगा। हम कैलकुलेटर पे चलते हैं। यहाँ पे हमारा ट्रेड वैल्यू है वन लाख का सो हमें टेन परसेंट का प्रॉफिट हुआ तो टेन थाउज़ेंड मिलेगा। और इसमें हमें Taxes थ्री हंड्रेड का लगेगा। और इसमें डेली इंटरेस्ट हमें डेली का थर्टी थ्री रुपीज़ लग रहा था। सो अगर हम फिफ्टीन डेज़ के लिए होल्ड कर रहे हैं तो हमें फाइव हंड्रेड रुपीज़ का इंटरेस्ट लगेगा टोटल। सो हमें नाइन थाउज़ेंड टू हंड्रेड का प्रॉफिट मिलेगा अगर हमें टेन परसेंट का प्रॉफिट हुआ तो। वही लॉस हुआ तो हमें टेन परसेंट का लॉस हुआ तो ten thousand minus five hundred का इंटरेस्ट लगेगा और थ्री हंड्रेड का टैक्स लगेगा। ये फाइव हंड्रेड का इंटरेस्ट फिफ्टीन डेज़ के लिए है। अगर आप थर्टी डेज़ के लिए होल्ड कर रहे हैं तो thirty into thirty three rupees around thousand rupees का आपको इंटरेस्ट होगा। सो, हमें like sorry ten thousand plus eight hundred का Taxes लगेगा। So ten thousand eight hundred का हमें लॉस होगा। सो, हम वापस आते हैं स्क्रीन पे और अब हम देखेंगे ये MTF facility किस किस स्टॉक पे मिल रहा है। हम धन के वेबसाइट में जाएंगे और यहाँ पर हम देख सकते हैं which shares are eligible for margin funding. यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हो और यहाँ पर आपको हियर पे क्लिक करना है और यहाँ पर आप सारे शेयर्स का लिस्ट देख सकते हो जिसमें मार्जिन मिल रहा है। आ, कोई कोई स्टॉक्स के लिए फोर परसेंट मिल रहा है, कोई कोई स्टॉक के लिए तीन परसेंट मिल रहा है और कोई कोई स्टॉक के लिए दो परसेंट मिल रहा है। और ऐसे ही नाइन हंड्रेड स्टॉक्स के अराउंड स्टॉक्स को मिल रहा है मार्जिन। आप यहाँ पूरे लिस्ट देख सकते हो। हम वापस स्क्रीन पे आते हैं और यहाँ देखते हैं यहाँ आप इस स्टॉक को मार्केट पे खरीद सकते हो या लिमिट लगा के खरीद सकते हो या ट्रिगर प्राइस के ट्रिगर प्राइस भी सेट कर सकते हो। आपके हिसाब से ये बाई कर सकते हो। और इंस्टेंट बाई पे क्लिक करेंगे तो ये बाई हो जाएगा। और इसमें दो तीन चीज़ें याद रखना होता है क्योंकि आप बाई करने के बाद आपको उसी दिन चार बजे से नौ बजे के अंदर आपको इस शेयर को प्लेज करना होता है। अगर आप प्लेज नहीं करोगे तो ये शेयर आपका अगले दिन सेल हो जाएगा। सो ये प्लेज करना ज़रूरी होता है। आपको ईमेल या आप वेबसाइट खोल के देखोगे तो आपको प्लेज का ऑप्शन आ जाएगा, आप वहीं से प्लेज कर सकते हो। ये यूजुअली स्विंग ट्रेडिंग के लिए बेनिफिशियल होता है क्योंकि मैं ये स्विंग ट्रेडिंग के लिए यूज़ करता हूँ। ये अच्छा खासा आपका टेक्निकल एनालिसिस अच्छा है तो अच्छा खासा रिजल्ट मिल जाता है। इसमें ज़्यादा रिस्क भी नहीं होता, लाइक ऑप्शंस ट्रेडिंग या इंट्राडे के तरह ज़्यादा रिस्क भी नहीं होता और आपको बार-बार स्टॉक को देखने का ज़रूरत भी नहीं होगा। आप अगर ट्रेडिंग भी यूज़ कर रहे हो तो वहाँ अलर्ट लगा के छोड़ सकते हो और जब आपका प्राइस या स्टॉप लॉस या टारगेट हिट होगा तब आप, आप सेल या सेल कर सकते हो। मैं आगे आने वाले वीडियो में स्विंग ट्रेडिंग कैसे करते हैं और उसका स्ट्रेटजीज का वीडियोस भी डालूँगा, आप वो देख सकते हो। उसमें अच्छा सा अच्छा रिटर्न भी मिल जाता है। और आपके पास अगर ट्रेडिंग का अकाउंट नहीं है तो आप नीचे मेरे लिंक से खोल सकते हो। मैं यूजुअली धन का ऐप यूज़ कर सकते हो, करता हूँ क्योंकि धन में आपको MTF मिल भी जाता है और आ, ये इसका यूज़र इंटरफेस ये सब अच्छा है। आपको MTF के बारे में कुछ भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हो, मैं वहाँ पे आपको रिप्लाई कर दूँगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दो। Thank you.